नमस्ते महुं देव आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर आज हम बात करने वाले हैं आटोमेशन के बारे में आटोमेशन बहुत इंपोर्टेंट टूल है और मॉडर्न म्यूजिक प्रोड़क्शन बिना आटोमेशन के exist नहीं कर सकती सो बहुत important है, let's jump into it मेरे सामने यहाँ पर एक audio sample है जो मेरे ही sample pack में से लिया गया है देवनेक्स लेवल guitar sample pack अगर आप चाहें तो मेरी website पर जाके check कर सकते हैं मैं चाहता हूँ कि इसके volume को या इसकी panning हो गई जो left right हम move कर दे हैं या किसी भी और effect को मैं automate करना चाहता हूँ automation क्या चीज़ है, बहुत basic मैं आपको जल्दी से समझाता हूँ i button पे click किया, चलिए मेरा volume है फिलहाल मैं इसे manually उपर या नीचे कर रहा हूँ पर मैं चाहता हूँ कि ये अपने आप होता रहे और मैं दूसरे काम करता रहूँ मगर इसके उपर मेरा ध्यान ना हो इसके बावजूद ये अपने आप automate होता रहे तो मुझे क्या करना है right click और यहाँ पर लिखा है edit automation volume इस पर click किया और मेरे सामने यहाँ पर एक line बनी हुई आ गई बहुत ही simple right control और मैं थोड़ा सा इसे zoom कर लेता हूँ यह जो blue line है अगर आप देखेंगे बहुत ही simple है मैं यहाँ जाता हूँ paint tool मैं यहाँ जाता हूँ और कहीं भी click करूँगा यह देखे एक control point बन गया मैंने दूसरा control point कहीं भी बनाना चाहूँ चली यहाँ बनाता हूँ यह बना इसे पकड़ा और कहीं भी यहाँ ले गए यहाँ click किया उसके आप मैंने यहाँ click किया जहाँ जहाँ मैं click करता जाऊँगा यह अपने आप एक graph बनता जाएगा और यह graph क्या चीज़ कर रहा है यह मेरे volume का graph है अगर मैं इसे पीछे जाके play करूँगा तो आप देखेंगे जैसे जैसे मेरा graph चलता है वैसे वैसे ही volume जो है वो अपने आप यह जो fader है up down होता रहेगा ध्यान से देखेगा इस graph को और इस fader को nice कितना simple कितना ही easy तो जैसा यह है इस तरह से मैं बहुत सारे effects के उपर for example यहां पर insert पे click करता हूँ और यहां से मैं कोई भी एक effect ले लेता हूँ इन effects के बारे में भी हम बहुत जल्दी पढ़ने वाले हैं यहां से मैंने compressor ले लिया ठीक है nice बहुत बढ़िया यह है मेरी ratio मैंने right click किया edit automation ratio और यहां पर यह yellow color की जो automation है वो इसके उपर आ गई और highlight किस तरह से होगी सारे knobs के उपर देखेंगे सिर्फ इस knobs के उपर यह dot नजर आ रहा है यानि कि इसकी कहीं न कहीं automation चल रही है मैं यहां गया मैंने एक point दिया दूसरा point इदर तीसरा कहीं भी जहां मेरा taste हो मैं उसे साब से बना सकता हूँ या फिर आप यहां जाएंगे इस पर click किया यहां से मैंने लिया parabola यह देखेगा यहां click दिया और कहीं भी यह देखेए अपने आप control points एकदम parabola या फिर मैंने यहां पकड़ा और मैंने ले लिया एक square यहां मैंने point दिया यह देखी मैं कहीं भी आगे पीछे जाओंगा अपने वो square मैं इसे बड़ा या छोटा भी कर सकता हूँ same goes for saw sign triangle right कितना ही आसान है मैं वापस जाता हूँ num पे zero मैंने click किया एक बार इसे मैं play करके देख लेता हूँ और साथ ही इस compressor को भी हम on करके देखते हैं आप इस ratio पटन पे ध्यान दीजेगा यह देखी आप देख पा रहे हैं जैसे जैसे मेरा graph चल रहा है वैसे वैसे यह knob अपने आप automate हो रही है nice चली यहां से मैं कोई एक instrument ले लेता हूँ अब चली यहां पर मैंने एक media की बहुत ही basic ठीक है एक melody बनाई यहां बे click किया और यह synthesizer मैंने use किया इसका जो भी preset यहां से मैंने कोई एक select कर लिया अब यहां पर for example मैं cut off या drive या punch या resonance कुछ भी छेड़ना चाहता हूँ इन सब buttons का क्या मतलब है इनके बारे में यह knobs क्या है यह क्या techniques है इनके ओपर भी हम जल्दी आएंगे तो मैं किसी को भी किसी भी knob को या किसी भी fader को automate करना चाहूँ तो right click करूँगा और obviously edit automation लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक नई चीज़ बताने वाला हूँ बहुत important आप अपने keyboard पर प्रेस करेंगे Alt और A आपने प्रेस करके रखा हुआ है Alt A और जहाँ जहाँ मैं click करता जाऊँ यह देखिए drive वहाँ पर यह dot आ गया punch एक dot आ गया चलिए इस पर भी कर देते हैं resonance तो चारो knobs के उपर आप चाहें तो कहीं और भी इन में से जहाँ जहाँ click करना चाहें वो select होते जाएंगे right आपने छोड़ दिया इसे बंद किया यह भी बंद किया और यहाँ पर अगर आप देखेंगे यह हिस्सा यहाँ पर click करेंगे तो उसकी सारी automations खुल जाती है यह click किया यह देखिए cut off की automation drive की automation punch की automation resonance की automation तो सब की automations जितने भी थे उनकी एक साथ सभी की सभी automation दिखनी शुरू हो गई चलिए मैं जल्दी से क्या करता हूँ मैं यहाँ पर कुछ भी एक मैं भी ना सुने ही कर रहा हूँ मैं आपस आपको एक overall view दिना चाहता हूँ कि automation से हम क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं और यह क्यों इतनी ज्यादा important है आने वाले lectures में हम देखेंगे कि automation को हम कहा कहा यूज करेंगे बहुत ज्यादा techniques के अंदर ये काम आने वाला है मैं random कहीं भी move कर रहा हूँ क्योंकि मैं आपको सिर्फ एक idea देना चाहता हूँ कि exactly जो मैं कर रहा हूँ वो finally होने के वाला है ठीक है यहाँ पर मैंने resonance, punch, drive, cut off सब छेड़ दिया वापिस मैं सिंथ खोलता हूँ अब देखेंगे जब वो melody यहाँ से move करेगी मैं थोड़ा सा पीछे ले जाता हूँ यहाँ तक ही करे तो इन चारों knobs को आप ध्यान से देखिएगा कि यह क्या करते है वो अपने आप move कर रहे है ऐसा लग रहा है जैसे मैंने dedicatedly कोई न कोई एक operator बिठा रखा है किसी इनसान को कि आप cut off छेड़ते रहें आप drive छेड़ते रहें आप punch छेड़ते रहें तो आप देख सकते हैं कितना कुछ dub step हो गया future base हो गया या और भी electronic dance music के जितने भी sub genres है उसके अंदर कितनी ज्यादा automation होती है धीरे धीरे volume बढ़ रहा है panning हो रही है left या right हो रही है और बहुत कुछ हो रहा है तो उम काफी चीज़ें इस तरह की चाहें तो कर सकते हैं अब मैं आपको एक और बहुत अच्छी option दिखाता हूँ automation के अंदर मैंने क्या किया मैंने यहाँ पर select किया और यहाँ से मैं गया volume ठीक है मैंने एक बार इस volume पे click कर दिया अगर यह उपर नीचे move हो रहा है control प्रेस करके click करूँगा तो वो 00 हो जाएगा जैसे मैंने इस पे click किया आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है मेरी volume की automation जो है वो आ गई है मैं mix पे जाता हूँ और आप देख सकेंगे कि यहाँ भी मेरे पास जो है वो आ चुकी है मैं यहाँ गया यहाँ लिखाए auto off मैंने इस पे click किया और यहाँ पर आपको auto off means automation यहाँ पर बहुत सारी यहाँ पर options हैं और इसमें से मैं एक लिए लेता हूँ touch यानि कि मैं touch वाली option इस्तेमाल करने वाला हूँ automation के दोरान और देखिएगा अब क्या चीज़ होगी यह volume है मैंने इसे थोड़ा पीछे ले गया मैं play करूँगा और चलिए इस volume के साथ हम खेलेंगे अब आप देख रहे हैं जैसे जैसे मैंने जो जो भी move किया अपने आप उतने record कर लिया loop के दोरान भी अगर मैं कुछ change करना चाहूँ तो मैं कर सकता था मैंने पीछे किया वो record कर चुका है जो भी मैंने move किया था touch option के साथ मैं play करूँगा और अपने आप जहां-जहां मैंने move किया था उसने record किया था वैसी ही automation वो चलेगी देखिए कितनी अच्छी option तो automation बहुत ज्यादा important चीज है आप किसी भी चलते गाने के अंदर कोई crescendo create करना चाहते हैं कुछ drop देना चाहते हैं धीरे धीरे उसका volume बड़े या कोई और effect हो कोई filter हो आप या down हो या जो भी मैं words यूज कर रहा हूँ filter या कुछ आने वाले lectures में हम जल्दीन के बार में बात करेंगे फिल हाल हमने cover की है automation मिलते हैं आगले lecture में तब तक के लिए देव next level signing out नमस्ते